नमस्कार दोस्तों मैं विजे सेनी आपका मामल बहुंसा में फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों लास्ट टाइम जब हम लाइव आये थे तो काफी क्यों यह आई थी कि हर्ब्स लांट के ऊपर एक वीडियो बनाईए दोस्तों से सवे-गोद ओस्तों वेडियो आपके शेता हुआ है वो इसके सकते हैं और इनका il ले पुसा तो कि पौदभ करहते हैं या आप अपने गार्डन एरिया में विजन को ग्रो कर सकते हैं इंडिया में इस पोदे की पूजा की जाती है और ये बहुत ही फाइदे मंद होता है इसे इंडी में तुलसी कहते है ये एक मेडिकनल हर्ब ब्लांट है इसकी स्टेम ग्रीन होती है लेकिन इसकी एक वराइटी और होती है जिसकी जो स्टेम है वो थोड़ी सी जो है डार्क पर कर लगे होती है जिसे शाम तुलसी कहते है इसके फूल छोटे छोटे होते हैं जो गुच्छों में होते हैं और लाइट पर पर कर लगे होते हैं इसके पते, स्टेम, सीट, मेडिकनल, हर्प्स बनाते हैं तुलसी जो कुकिंग में इस्तमाल होती है जैसे कि खाने में और चाय में सरदे लगने पर इसकी चाय पिनी से काफी रहत मिलती है और इसके गुनों की जो लिस्ट है वो काफी लंबी है पूरी लिस्ट बनाएंगे तो यह एक स्पैसल वीडियो इसी पर बन जाएगा तो इसके बारे में हमका भी फिर अलग से वीडियो बना देंगे तो आप तुलसी जो ग्रो कर सकते हैं तुलसी के अंदर कुछ प्रोलम आते हैं कि यह सूख जाती है इसका वीडियो में पहले ही डाल चुका हूँ अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजेगा मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बोक्स में डाल दूँगा नमबर तीन, मिंट पुदिने की खुश्बू बहुत अच्छे होती है जिससे की जो शिगन जी या जो आपका गन्यकरास है वो और खुश्बूदार और टेस्टी हो जाता है पुदिने के अंतर विटामिन ए पाए जाता है इसके सेवन से आखों की जो हैल्थ है वो काफी अच्छी होती है और इनके जो सीट्स हैं वो अगर आपको सीट्स की शोब पर मिल जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है अधरवाज यह आपको ओन लाइन एजली मिल जाएंगे नमबर चार कारों यान के अजवाइन यह भी अपनी खुश्बू के लिए काफी लोग प्री है अजवाइन आपने भी खाने के अंदर आपने यूज किया होगा अमारी यहाँ पर के जो नमकिन बनाते हैं नमकिन स्नेक्स जो होते हैं वो बनाते हैं तो उसके अंदर जरूर जो अजवाइन है उसके दाने जो है वो डाले जाते हैं और यहां पे जब बच्चे का जनम होता है तो उसके बाद उसकी मा को जो है इसके लड़ू बना कर खिलाए जाते हैं अगर आपके यहां पे भी ऐसा होता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा अजवयन जो है वो दो तरह के होती है इसलये काफी लोग कन्फ्उयूज होते हैं कि कॉन सी अजवयन है जो रीयल अजवयन होती है उसके पत्ते कुछ कुछ ब्रह होता है और जो यहां प्लांट वं और गर में यूज करते है है अगर आप ग्रो करेंगे तो वैसा ही होगा वह रियल होगी तो वह आप गर्म में जो होती है उनसे ग्रो कर सकते हैं अगर आप जो सेकुलेंट जैसा दिखने वाला पोदा ग्रो करना जाते हैं तो उसके सीड्स आपको शायद लोकल सीड्सी शोप पर ना मिले तो आप उसको to marry सकते हैं लेकिन यह डियान कि जो रियल जवैन है वह वही जो आप हम सेसे ग्रो कर सकते हैं तो मारी सीपसाइट भी चेक कर सकते हैं तो इस website पे आपको शुरू से लेकर जो bonsai है उसके article मिलेंगे जो कि हिंदी में होंगे ताकि आप easily समझ पाए यानि कि मेरी खुद की बाश्या में आपको वाँ पे देखने को मिलेगा और आप easily जो है वो bonsai सीख पाएंगे नमबर 5, aloe vera aloe vera एक ऐसा प्लांट है जिसके बारे में सायद ही किसी को ना पता हो ये काफी लोग प्रियप होता है जो कि हर गार्डन में आपको देखने को मिलेगा इसको ग्रो करना बहुत एज़ी है इनको आप seed से ग्रो कर सकते हैं क्योंकि इनकी खेते की जाती है या फिर आप चाहें तो इनके जो बड़े ब्लांट होते हैं उनके नीचे इनके जो बेवी प्लांट है वो ग्रो जाते हैं तो आप उनको अलग करकर उनको भी ग्रो कर सकते हैं इनको आप पोर्ट में लगा कर अपने किचन में रख सकते हैं या अपने बालकों नहीं में रख सकते हैं, इनको दूब में रखे, पानी कम दे, तो ये अच्छे से ग्रो करते हैं, अलोविरा से काफी बिमारिया दूर होती है, ये भी एक मेडिकनल हर प्लांट है, इसके उप्योग की बात की जाए, तो इसको भी खाने में उप्योग की ज होती है, चहरा जो है वो निखराते है, अलोविरा आपको easily नरसरी में मिल जाएगा, अगर आपके पास चोटी मोटी नरसरी भी है, आस पास तो वहां पे भी आपको ये मिल जाएगा, या किछी के घर पे ये आपने फ्रैंड के पास मिले, तो उनके पास जो baby plant हो, वो लाकर आप गरो कर सकते है। नवर छै धनिया, धनिया को उखाने का इक अलगी मज़ा होता अपने गर्मियों के अपने की चाहिए तो इसको रखे तेज पे अनाव, ऐसी जगे पे धनिया को गरमी में भी ग्रोn karış के या स्कते दनिया की पतियों होती है उसको खाने में। यूज़ किया जाता है हरयाना में धनिया की जो चन्रा यूद गानी Regular भाइंट उसके लिए Tips कोThat तो दनिये के सीड जो है उनको दो बाग में बाट कर फिर आप लगाएंगे तो जल्दी ग्रोगा नमबर साथ सॉंफ जैसे कि मैं बताया है सॉंफ और जो डिल है उसके प्लांट मिलते जुलते होते हैं एक जैसे लगते हैं खाना खाने के बाद अगर सॉंफ की एक स्पून ख प्रोग कर सकते हैं बस यह दियान रखे कि जो सीर सा आप घर में यूज़ कर रहे हैं वह अच्छे हो यानिकि वह खराब ना हो ज्यादा पुराने ना हो सॉंफ की चाय पीना भी सेहत के लिए काफी अच्छा मना जाता है और यह मैं खुद ट्राइ कर चुका हूं मैं काफी इसे गाडन में रख सकते हैं और किचन में लख सकते हैं इसको एसे खिड़की के पास रखी जहां पर दूप आती हो नंबर नो लेवेंडर दोस्तों लेवेंडर जो है वो एक खूपशूरत पोदे है इसलिए इसको जो है डेकोरिटिव पोदे की तरह ज़्यादा यूज गया जाता है इसे आप अपने गार्डन में किचन में बालकोनी में जान रखना चाहे वहां रख सकते हैं बस यह द्याना किया कि उ जो समयच जैसे कि बालों का गिरना वह काम हो जाता है और बालों की जो ग्रोथ है वह काफी अच्छे से होती है तो आपके पास अगर लेवेंडर का प्लांट है तो बहुत अच्छी बात है या आपको किसी अच्छी नर्स्तिरी में मिल सकते हैं या फिर आपको ऑन लाइन म अधिया के जो पत्ते हैं आधिया उनको काट कर रख लेए और उसको बाद में युज़ कर सकते हैंенийाट के अखाने में चाहती हैं यह बहुत पाचनुक्री पांच किरी वैं उसमें म्हाम राओ के जाते हैं तो अगर आप इस टाइम पर इसको ग्रो करना चाहें, यानि कि गर्मियों में ग्रो करना चाहें, तो इसको भी आपको ऐसी जगे पर रखना हो, जहां पर ब्राइट लाइट आती हो, लेकिन जो तेज दूप है, वो इस पर नाए, इसको थोड़ा शेडी अरिया में रखें, जहां पर हलकी दूप, हलकी चाहें आती हो, तो यह अच्छे से ग्रो हो जाएगी, आप इसको पोर्ट में लेकर अपने कीचन में रख सकते हैं, जहां पर इसको हलके लाइट मिलती रहे, ब्राइट लाइट मिलती रहे, लेकिन डायक्ट सनलाइट ना मिले, दोस्तो और भी काफी ऐसी हर्प्स के प्लांट है, जिनको हम ग्रो कर सकते हैं, लेकिन सभी के बारे में मैं अगर आपको डिटेल में बता मुआ तो जो वीडियो है, वो काफी लंबा हो जाएगा, तो उन प्लांटों पे हम कभी फिर बात करेंगे, तो यह कुछ हर्प्स के प्लांट थे, जो मैंने आपको बताए हैं, और आप इनको ग्रो कर सकते हैं, इन में से कौन-कौन से प्लांट आपके पास है, या कौन-कौन से प्लांट आपके पास नहीं है, जो आप लेना चाहते हैं, मुझे कमेंट बोक्स में जरू बताएगा, और आपकी कोई क्वेरी है, तो एक बा आपके पास नोटिक्वेशन चल जाए और आप कोई वीडियो को लाइक और शेट जरू क्या करें अपना सपोर्ट दिखाए अपना प्यार दिखाए एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे तब तक अपना और अपने माता-पिता का ख्याल रखे शुक्रिया